हलो बच्छों, आज हम लोग डिसकस कर रहे हैं कोक्रोच के हेड में प्रेजन एक स्पेशल स्टक्चर टेंटोरियम के बारे में तेंटोरियम क्या होता है? कोक्रोच का हेड का हार्ड प्लेट होता है कोक्रोच का जो head होता है in case of nymph, जो उसकी nymphal stage होती है उसके अंदर वो six segment से बना होता है लेकिन in case of adult वो single segment से बना होता है जब कभी भी हम कोक्रोच को मारते हैं तो कोक्रोच का जो abdomen होता है वो पिचक जाता है लेकिन उसका head intact रहता है उसका reason होता है इस tentorium का present होना अब यहाँ पे 6 segments है यहाँ पे यह क्या तो बाकी के 5 segments कहा गए यह जो 6 segments होते हैं यह आपस में fuse होते है to form this hard endoskeleton known as tentorium यह tentorium कोक्रोच के head का hard endoskeleton बनाता है और यही reason होता है कि कोक्रोच का जो head होता है वो intact रहता है तक्यू